नमस्कार दोस्तों, आज National Board of Examination की तरफ से एक notice एशु हुआ, जिसमें उन्होंने बताया कि दिल्ली के अंदर क्योंकि municipal elections हैं, इसलिए FMG का जो screening exam है, वो अब 4 December की जगे postpone करके 20 January 2023 को किया जाएगा. notice जब आया, तो बहुत सारे लोगों के reactions आया उसके उपर, और वो reactions काफी variable दें. एक तरीका जो सोचने का है, वो है कि क्या हमारे exam को ऐसे कम सोचा गया है कि हमारे exam जो है, उसकी value नहीं है और elections को उससे उपर रखा गया है, मेरा ऐसा मानना नहीं है. मैं ऐसा समझता हूँ कि exam को conduct कराने के लिए, वो भी एक smooth तरीके से, proper तरीके से conduct कराने के लिए, काफी सारी administrative process होती है, machinery required होती है, government की resources utilize होती है. बहुत सारे resources overlapping होते हैं, जो कि elections के time पे भी utilize करने के जरूरत पढ़ सकती है. अब किसी भी कारण से administrative body ने ये decision लिया, क्योंकि elections के साथ overlap हो रहा है, तो exams को हो सकता है, वो समय पे possibly handle नहीं कर पाते ठीक से, तो उन्होंने exam postpone कर दिया. एक तरीका हो सकता है कि हम इसको react करें, emotional हो जाएं और negative चीज़े सोचें इसके बारे में, कि exam postpone हो गया, अब हम क्या करेंगे, क्या ये ठीक हुआ, क्या administrative body इससे भेतर कुछ नहीं कर सकती थी, क्या elections जादा जरूरी थे, और हम अपनी energy और अपना time इस चीज़ में waste कर लें. जब हम तैयारी कर रहे होते हैं, तो कैसा भी student हो, एक topper से लेकर, एक sub average student टक, जब exam की date pass आने लगती है, और हमें इस चीज़ का एहसास होता है, कि हमारी तैयारी जो है, वो शायद और बहतर हो जाती, अगर हमें थोड़ा सा extra time मिल जाता, जैसे कि आपने देखा होगा, तो pen की speed दूगनी हो जाती है, आपको question paper के अंदर वो questions पिछले धाई घंटे से दिख रहे थे, लेकिन जब announcement होती है कि last 30 minutes remaining, तो हमारी speed बढ़ जाती है, इसका कारण होता है, क्योंकि हमारा दिमाग process करता है कि अब इस limited time के अंदर हमें एक sprint भागनी है, एक जाधा distance cover करना ह short span के अंदर, same चीज exam की preparation के समय पे होती है, आप में से बहुत सारे लोगों ने, जब मैंने session conduct किया, तो उन्होंने का कि sir हमें anxiety हो रही है, क्योंकि exam बहुत pass आ गया है, अगर exam में पढ़ने के लिए हमें 10 दिन और मिल जाते, तो हमारी performance और better हो जाती, मन पे हाथ रखके बत जोहिने से उपर का time हमें provide कर दिया गया है, तो अगर हम emotional ना हो, हम इस चीज़ के बारे में जादा ना सोचें कि decision क्यों लिया गया, exam postpone करने का, या फिर हम authorities के बारे में कुछ negative चीज़ सोचें, उससे better हम इस चीज़ पर focus करें, कि हम इस extra time को कैसे utilize कर सकते हैं, पहली चीज आप कर सकते हैं, कि आप जो आपके subjects, जो थोड़े weak रह गए थे, या जो subjects अभी भी untouched रह गए थे, उनके ओपर जादा focus करें, मान लीजे हम exam की अब बात करते हैं, तो आज, यानि की 15 November के दिन, जब हम बात कर रहे हैं, अब से लेकर exam तक आपको लगभग 65 दिन मिल गई है तो ये जो दिन थे, आखरी के 20 दिन, जो आपने अपनी exam की तयारी के लिए रखे हुए थे, ये तो वहीं पर रहे, और जो आपको extra 35 दिन मिले, मैं personally आपको recommend करूँगा, कि आप उसमें से 15 दिन उन subjects को दें, जिनको आपने अभी तक ignore कर रखा था Trust me, there are people who have messaged me that they had started the preparation just one month or two months back This is a screening exam, I understand it is an exam which is relatively easy in comparison to the PGA entrance exam However, it is not an exam which is supposed to be taken so lightly, cakewalk थोड़े ना यार ये कैसा exam है जो ये decide करेगा कि आप यहाँ पर practice करने के लिए competent है या नहीं है तो अगर हम इस चीज़ को ध्यान से समझें, तो हम इतनी चीज़ कर सकते हैं कि जो subjects हमारे पहली चीज़, जो subjects हमारे तयार हो चुके हैं, उनको हम अभी रख देते हैं side में जो subjects हमारे untouched हैं, या हमारे weak areas हैं, उनके ओपर इस समय extra time के अंदर focus करें मैंने आपको अपने last video के अंदर भी समझाया था, जहां पर मैंने ये question raise किया था, जो बहुत सारे लोगों ने मुझसे face to face sessions नहीं पूछा है कि हम 10 subject पड़ कैसर exam clear कर सकते हैं, तो मैंने आपको mathematical calculation के साथ समझाया था, अगर आप 10 subjects बिल्कुल छोड़ के जाते हो तो आप 80 questions में से 0 score करोगे, और तब आपके ओपर pressure बहुत जादा बढ़ जाएगा, बाकी remaining 210 या 220 questions में से 150 score करने के लिए लेकिन अगर आप इसको दूसरे तरीके से handle कर लो, मतलब जो subjects आपके strong हैं, उसके अंदर आपका strike rate बहुत अच्छा है और जो subjects आपने बिल्कुल छोड़ रखे हैं, उसके आप कम से कम previous year questions कर लो तो अगर मैं मान के चलूँ कि आपके 6 या 7 subjects भी अभी तक untouched थे, तो कम से कम 2-2 दिन एक subject में भी हम invest करेंगे तो I am sure कि उसमें हम at least 30% questions तो recall कर पाएंगे, इतना भरोसा तो हमें खुद पे होना चाहिए जब हम 30% questions उन remaining untouched subjects से cover कर लेते हैं, तो आप imagine कर सकते हैं कि बाकी subjects, जो आपके अच्छे subjects हैं उसमें जो scoring pressure है आपके mind के ओपर से, वो काफी कम हो जाएगा और जब वो pressure खतम होगा, तो believe करिएगा exam के अंदर आप ज़ादा rationally, ज़ादा calmly focus कर पाएंगे, सोच पाएंगे कि examiner आपसे क्या बूछ रहा है जितनी ज़ादा stressful situation होती है, उतने समय पे हमारे को कभी-कभी exam के time पे particularly, क्योंकि information का बहुत ज़ादा bombardment हो रख है subjects जो हैं, इतनी सारी information है, उसमें ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी exam के समय पे mental block लग जाए बट अगर हम अपने mind को काम रखेंगे, देखो हर को यह आपको बताएगा कि exam में stay calm, stay positive, लेकिन कैसे काम रखें वो काम करने का तरीका मैं आपके साथ share कर रहा हूँ, कि जो subjects आपने अभी तक नहीं पड़े, उनके last five year के questions और pattern को आप judge करिए कम से कम उन questions के हिसाब से, अगर आप explanations को समझ लेते हैं, तो आप अपने उपर से कम से कम 30 या 25 संबर का जो pressure है, उसको आप remove कर देते हो जब आप paper one के अंदर ये चीज़ experience करोगे, तो automatically आपका mind आपको signal करेगा, कि आप ये exam 100% crack कर सकते हैं और तब आप जब paper two में बैठेंगे, तो आप एक fresh mind के साथ, एक peaceful calm mind के साथ paper को अप्रोच करेंगे क्योंकि paper two के questions, जो medicine, surgery, option, gynae, pediatrics तैसे subjects हैं, अगर उनके clinical questions आते हैं, उसको सोचने के लिए, उसको integrated concept को test करने के लिए आपको अपने दिमाग को apply करना बहुत ज़रूरी है तो ऐसा नहीं है कि information आपने पढ़ नहीं रखी, information आपने पढ़ रखी है, लेकिन अगर हम calm रहेंगे, और ये strategy यूज़ करके हम exam के अंदर अगर अपने mind को एक peaceful level पे रखेंगे, तो हमारी probability of clearing the question ज़्यादा बेटर हो जाती है तो मैं आपसे सिरफ और सिरफ तीन चीज़ों की request करूँगा, पहली चीज, exam की postponement को negative तरीके से मत लीजिए, अपने आपको इतना इमोचतली weak मत करिए कि social media पे post करने लग जाएं, या दोस्तों के साथ discussion करें, या faculty को messages करना start कर दें, कि सर ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो र आपको, better है कि इस समय पर हम strategy number two utilize करें, जहां पर जो हमारे अच्छे subjects हैं, हम उनको strengthen करें, जो हमारे subjects left out हैं, हम उन subjects के previous year questions कर लें, और हम अपने आपको better opportunity दे, probability of succeeding the exam को increase कर लें, so that exam में जब हम बैठें, तो हमें confidence हो कि हमने almost 19, या मैं बोलूं 18 out of 19 subjects हो cover कर रख है, और हम उ इसरी चीज हमेशा ही अपने उपर विश्वास रखिए, ये वो समय है, जब आप make या break कर सकते हैं अपना future, तो इससे पहले कि आप किसी और से influence हो जाए, सबसे पहले अपने आपको trust करिए, सबसे पहले अपने mentors को trust करिए, और जैसा कि मैंने आपके साथ एक session में भी बोला कर पाएं, ताकि exam के perspective से आपको सबसे जादा benefit हो, तो exam के बारे में फिक्र मत करिएगा, exam के बारे में मेहनत करिए, ताकि जब उसका result आए, तो आपको और हमें as educators आपके ओपर फक्र हो, हमने सोच लिया है कि हमने exam करना ही है, हर हाल में करना है, और इस जीतने की जिद को अपने अंदर आपने और जादा अच्छे तरीके से increase करने है, तो अब ठान लिया है, तो ठान लिया है, हम ये exam अब करके ही रहेंगे, और हम अपने आपको प्रूव करके ही मानेंगे, मेरी तरफ से बहुत-बहुत शुब कामने